आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी, संसद पर पहले भी हमले हुए, ये दुखद और पीड़ाजनक जरूर है, लेकिन साथ ही साथ चुनौतियां भी बड़, बड़ी है। आपके माननीय सांसद के द्वारा निर्गत पास पर वैसे लोग का सदन के अंदर प्रवेश होता है। ये राजनीति का विषय नहीं है, ये देश की राष्ट्रीय अस्मिता का सवाल है। और हम उम्मीद करते हैं कि छप्पन इंच का जो सीना आपका है, उससे ये जुबान जरूर ताकत से निकलनी चाहिए कि पारदर्शी तरीके से चाहे कोई भी हो, अगर उसने संसद की गरिमा पर हमला किया है, संसद के अंदर में अलोकतांत्रिक व्यवहार अपनाया है, तो यह गृह मंत्रालय की जिम्मेवारी है। ऐसा नहीं कि मुद्दे को भटकाइए नहीं कि लोकसभा का सचिवालय इसको देखेगा, वो कस्टोडियन है, नहीं, गृह मंत्रालय का जिम्मा है। और देश के गृह मंत्री की जुबान खामोश क्यों हो गई है? जुबान पर लगाम लग गया है। मणिपुर में बेटी का चित्कार होगा उस पर बोलिएगा नहीं, संसद पर इस ढंग के, की घटना होगी तो आप बोलिएगा नहीं, तो आखिर बोलने के लिए आपके पास बचा क्या है? केवल उन्माद।
rahul gandhi बोलते हैं जो देश में बेरोजगारी का आलम है उसी का ये परिणाम है।
देखिए, यह महत्वपूर्ण विषय है ना कि देश के अंदर में जो आदरणीय प्रधानमंत्री जी की गारंटी है, मोदी जी जिसका गारंटी लेंगे वो पूरा नहीं होगा, ये जान जाइए, एकदम तयशुदा मानक है उसका। तो रोजगार तो एक महत्वपूर्ण मुद्दा है। तो दो करोड़ रोजगार देने का वादा था, और सत्ताईस जुलाई दो हज़ार बाईस को आपने मात्र पार्लियामेंट में कबूल किया है कि सात लाख बाईस हजार एक सौ चौंतीस लोगों को हम रोजगार दे पाए। तो स्वाभाविक रूप से आपकी असफलता है। तो उसको तो बार बार, चूंकि आपकी गारंटी आपने लिया था तो गारंटी पालन नहीं होगा तो सनातनीय को नौकरी दे दीजिए ना भाई, लेकिन दीजिए नौकरी।
sharad pawar कहते हैं कि जो लोग सत्ता में हैं उनको पावर नहीं है देश के बारे में कि सोचिए। जो बॉम्बे में हीरा की मंडी थी उसको आप उठा कर सूरत ले गए, दस हजार से ज़्यादा लोग बेरोजगार हो गए।
देखिए, देश का दुर्भाग्य यह है कि गुजरात मॉडल पर देश के अंदर में वोट मांगा गया। आज भी गुजरात के नौ जिले को विशेष श्रेणी मिला हुआ है। उस गुजरात मॉडल में जहां, जहां की, जहां के नाम पर आप वोट मांगते हैं और जहां आपने वायदा किया कि भाई हम विकास के मानक स्थापित करेंगे, वहां पर आपने कोई काम नहीं किया। देश के अंदर में असमानता है विकास में। तो मुंबई से उठा कर करके गुजरात ले जाना, यह तो बताता है ना कि कहीं ना कहीं कि गुजरात के अंदर में जो आपने लोगों के बीच वायदा किया था कि विकास के उच्च मानक है, वो बिल्कुल फर्जी दावा था। मुंबई देश की आर्थिक राजधानी है, वहां लोग बेरोजगार हो जाएं, तो देश विविधता से भरा हुआ आदरणीय नरेंद्र मोदी जी, ये गुजरात का हिंदुस्तान केवल नहीं है, महाराष्ट्र का भी हिंदुस्तान है, मणिपुर का भी हिंदुस्तान है।
बाईस जनवरी को जो अयोध्या में प्राण प्रतिष्ठा होगी उसके लिए बड़े बड़े जो एक्टर हैं अमिताभ बच्चन, अक्षय कुमार, सबको निमंत्रण दिया है।
हमें क्यों नहीं दिया जाएगा? धर्माचार्य के साथ साथ इन लोग को भी। हम तो उम्मीद करेंगे कि भारतीय जनता पार्टी का विभिन्न संगठन और शाखा रहता है, जेल उल में भी जितना अपराधी है ना, उससे भी सहमति पत्र ले लें।
rahul gandhi को यूपी की कोर्ट ने समन जारी किया हाजिर होने के लिए। अमित शाह को लेकर उन्होंने कुछ बातें कही थी दो हज़ार।
वो तो न्यायपालिका का प्रक्षेत्र है, लेकिन rahul gandhi ने जो लड़ाई जीती है, आदरणीय नरेंद्र मोदी जी के तमाम कुचक्र के बावजूद संसद की सदस्यता बहाल होना, यह निश्चित रूप से गौरतलब घटना रही है।
मध्य प्रदेश में जो परिणाम आए उसके बाद जो वहाँ के कांग्रेस के अध्यक्ष थे कमलनाथ, उनको हटा के जीतू पटवारी को बना दिया गया है।
देखिए, अभी कांग्रेस पार्टी का अंदरूनी मामला है, लेकिन कांग्रेस पार्टी ने जिनको बनाया है वो विधानसभा का भी चुनाव हार गए, लेकिन एक कार्यकर्ता के रूप में पार्टी ने सम्मान दिया है।
बाईस तारीख को प्राण प्रतिष्ठा है, उसमें बड़े बड़े कलाकार अमिताभ बच्चन, अक्षय कुमार को निमंत्रण दिया गया, नरेंद्र मोदी तो रहेंगे ही।
भगवान रामचंद्र का भव्य मंदिर बने, यह सबकी आकांक्षा है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी जिस मुद्दे का राजनीतिकरण कर रही है, तो हमारी उम्मीद है कि जब सबको बुला ही रहे हैं, जब चुनाव के प्रबंधन के लिए आप परोक्ष रूप से राम रहीम को आप जेल से छुड़वा लेते हैं, पैरोल पर रिहा करते हैं, तो आसाराम बापू जिनका आशीर्वाद लिए थे आप 2014 के लोकसभा चुनाव में आदरणीय नरेंद्र मोदी सहित जेल के अंदर जितने राम भक्त हैं, भगवान के प्रति तो सबको श्रद्धा है, उन लोगों से भी सहमति पत्र लीजिए, तब, तब आप दुनिया में एक अनूठे आदमी माने जाइएगा कि राम रहीम से लेकर के, आसाराम बापू से लेकर के, और वो ऐसे लोग जिनको 15 अगस्त को आपने रिहा किया, जो जघन्य बलात्कारी था, माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने जिसकी सजा बहाल की थी, उसको जो गुजरात में रिहा किया था, उस सब का एक अलग विशेष टीम बनाइए और वह टीम रामलला के दर्शन के लिए जाए और आप उनके साथ जाइए और कहिए कि हम लाए हैं रत्न, सबको लाए हैं जो देश के अंदर में अपराध के रत्न हैं, उनका साथ लेकर के जाइएगा दर्शन करने, तो हो सकता है रामलला आपको ज्ञान दें कि सीता के बारे में भी विचार करिएगा।